hello students, आज के हम इस वीडियो में Class 8 का एक नया टॉपिक जो कि स्क्वायर रूट है उसको हम डील करेंगे। पिछले क्लास में हम लोग स्क्वायर्स के बारे में फुल डिटेल व्यू देखे थे। आज हम स्क्वायर रूट के बारे में पढ़ेंगे कि स्क्वायर रूट क्या होता है, स्क्वायर रूट कैसे निकलता है। देखिए स्क्वायर रूट होता क्या है, समझिए ध्यान से। The square root of a number x is that number which when multiplied by itself give the number x। देखिए स्क्वायर रूट, मान ले कि एक नंबर x है, तो x का स्क्वायर रूट का मतलब हुआ कि अगर उसी नंबर से एक बार फिर से आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो नंबर था वो आपको नंबर ऑब्टेन हो जाएगा। जैसे देखिए हमको पता है कि 4 का, यहाँ पर देखिए 2 का स्क्वायर होता है 4, 2 का स्क्वायर होता है 4। तो जब हम 4 का रूट निकालेंगे, तो कितना आएगा, तो इसी नंबर को रूट में हम दो बार मल्टीप्लाई कर देंगे तो मेरा क्या होगा, वो नंबर मेरा निकल जाएगा। तो यही यहाँ पर कर रहा है। रूट को हम रिप्रेजेंट करते हैं, ये देखिए ये हो गया साइन अंडर रूट, क्या हो गया, अंडर रूट। और ये अंडर रूट का मतलब होता है पावर 1/2। पावर क्या होता है, 1/2। आज मैं आपको बताता हूँ कि जैसे यहाँ पर हम किए कि 2 का स्क्वायर किए तो कितना आ गया, 4 आ गया। अब यहाँ पर 4 का जब हम अंडर रूट निकाले तो 2 कैसे आता है ये समझिए। तो यहाँ से हम आपको पता है, आपने क्या किया, 4 को लिखा यहाँ पर 2 × 2 लिखा। चलिए ठीक है, यहाँ पर देखिए 2 × 2, 2 के है, 2 को है, तो 2 का पावर क्या हो गया, 2 लिख दिए। रूट का मतलब क्या होता है, पावर 1/2, तो 2 का 2 और हॉल पावर क्या हो गया, 1/2। पावर पावर क्या होता है, आपस में मल्टीप्लाई होता है, पावर कर दिया और मेरा आंसर कितना आ गया, 2 आ गया, है ना। वही नंबर का क्या है, मल्टीप्लाई है। तो ये क्या होता है, स्क्वायर रूट होता है, जिसको डिनोट हम ऐसे करते हैं। और एक्चुअली रूट का मतलब क्या होता है, पावर 1/2। एक्चुअली रूट का मतलब क्या होता है, पावर 1/2। तो इसमें हम लोग को, इस चैप्टर में हम लोग को पढ़ना है स्क्वायर रूट निकालने के लिए कि जो अलग अलग नंबर है, चाहे हम लोग सिंपल नंबर से बात करेंगे, हार्ड नंबर से बात करेंगे, डेसिमल का स्क्वायर रूट, सबका हम स्क्वायर रूट निकालने के लिए सीखेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा मेथड आता है वो आता है रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड। इसमें हम लोग करते क्या है पहले ये समझिए। इस मेथड से भी हम लोग क्या करते हैं, दिए गए नंबर का क्या करते हैं हम लोग, स्क्वायर रूट निकालते हैं। कैसे करते हैं, तो जो गिवन में हमें नंबर दिया रहेगा उसमें से लगातार ऑड नंबर एक से शुरू करके लगातार ऑड नंबर एक से शुरू करके घटाते जाएंगे और एक से शुरू करके घटाते जाएंगे, जब तक घटाते रहेंगे जब तक कि मेरा कितना आ जाए, जीरो रिजल्ट ना आ जाए। एक बार जीरो रिजल्ट आ गया तो आपका स्क्वायर रूट निकल जाएगा। कैसे निकलता है देखिए, यहाँ पर मुझे यहाँ से निकालना है 81 का स्क्वायर रूट निकालना है। किससे निकालना है? रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड से। कैसे करेंगे? मैंने क्या बताया कि एक से ऑड नंबर आपको स्टार्टिंग एक से करना और घटाते जाना है तब तक जब तक कि जीरो ना आ जाए। तो सबसे फर्स्ट प्रोसेस में 81 में मैंने क्या घटाया, 1 घटाया। तो 81 में जब यहाँ पर 1 घटाया, यहाँ पर हमको निकालना है 81 का रूट निकालना है। यहाँ लिख दिए 81 में 1 घटाए कितना आ गया, 80 आ गया। अब 1 के बाद कौन सा आता है ऑड नंबर, 3 आता है। अब 3 घटाएंगे तो 80 में 3 गया तो कितना आ गया, 77 आ गया। अब 3 के बाद ऑड नंबर कौन सा आता है, 5 आता है। तो 5 घटाए तो कितना आ गया, 72 आ गया। 5 के बाद ऑड नंबर 7, 7 घटाएंगे तो कितना आ गया, 65 आ गया। फिर 9 घटाएंगे तो कितना आ गया, 56 आ गया। फिर 11 घटाएंगे तो कितना आ गया, 56 में से 11 गया तो 45 आ गया। अब यहाँ पर यहाँ से देखते हैं 45 में अब हम क्या घटाएंगे, 11 के बाद कौन सा ऑड नंबर, 13। तो 45 में जब 13 गया तो कितना आ गया, 32 आ गया। अब 13 के बाद कितना आता है ऑड नंबर, 15 आ गया। और 15 घटाएंगे तो आ गया 17। और 17 के 15 के बाद ऑड नंबर कौन सा आता है, 17 आता है। अब इसमें हम 17 सब्ट्रैक्ट कर दिए तो कितना मेरा आ गया, 0 आ गया। मैंने क्या बताया था कि रिपीटेड सब्ट्रैक्शन आपको ऑड नंबर लगातार घटाते जाना है एक से शुरू करके, और जब तक घटाना है कि जब तक कि कितना आ जाए, जीरो ना आ जाए। मेरा जीरो आ गया। अब मैं कैसे इसका स्क्वायर रूट निकालूंगा, यहाँ पर 81 लिख दिए। अब देखो आप कितना प्रोसेस किए हैं उसको काउंट कर देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। आप 9 को क्या लिए हैं, ऑड नंबर लिए हैं। तो जितना ऑड नंबर लीजिएगा वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये आपका क्या हो गया, स्क्वायर रूट निकालने का मेथड हो गया। और इस मेथड का नाम क्या है, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड। क्या नाम है, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड। इसमें हम लोग क्या करते हैं, नंबर में से लगातार क्या करते हैं, घटाते जाते हैं ऑड नंबर जब तक कि जीरो ना आ जाए। एक बार जीरो आ जाए, जितना हम लोग ऑड नंबर लिए वही आपका क्या होता है, स्क्वायर रूट होता है। आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोग इसे नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि अगला हमारा मेथड आता है।
अगला मेथड आता है prime factorization method. Prime factorization method. अब इस मेथड से हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर रूट निकालना सीखेंगे। तो इस मेथड से कैसे स्क्वायर रूट निकलता है मैं आपको बनाकर दिखाता हूँ। जैसे मुझे यहाँ पर 256 का स्क्वायर रूट निकालना है। क्या निकालना है, स्क्वायर रूट। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में स्क्वायर रूट निकालने के लिए सबसे पहले इसका प्राइम फैक्टर निकालना पड़ेगा। तो प्राइम फैक्टर आप लोग को निकालने आता है, 2 से डिवाइड देंगे, 2 1 जा 2 है ना, 2 2 जा 4, 2 8 जा 16। फिर 2 से डिवाइड देंगे 64 टाइम्स में, फिर 2 से 32 टाइम्स में, फिर 2 से 16 टाइम्स में, फिर 2 से 8 टाइम्स में, फिर 2 से 4 टाइम्स में, फिर 2 से 2 टाइम्स में। मेरा क्या हो गया, फैक्टर निकल गया। उसके बाद अगला प्रोसेस में क्या करना है, मुझे क्या निकालना है, 256 का रूट निकालना है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया 256 है ना, अभी छोड़ देते हैं यहाँ पर। तो 256 का फैक्टर क्या क्या आ गया, एक और उसको अरेंज कर देते हैं, 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 और क्या हो गया, 8 हो गया। ये मेरा क्या हो गया, निकल गया, प्रॉब्लम नहीं है। अब इस पर क्या चढ़ा देंगे, रूट चढ़ा देंगे, क्योंकि रूट निकालना है तो रूट चढ़ा देंगे। तो यहाँ भी मुझे क्या होगा, रूट चढ़ाना पड़ेगा, है ना। उसके बाद क्या करेंगे, देखो यहाँ पर रूट का मतलब क्या होता है, पावर 1/2 होता है। पहले दो के को है, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 2 है, यानी 2 टू the power कितना हो गया, 8 हो गया। और रूट का मतलब क्या होता है, पावर 1/2 होता है। तो पावर का पावर, एक्सप्लेन चैप्टर आप लोगों को मैं पढ़ा चुका हूँ। पावर का पावर है तो क्या होता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। 8 इंटू 1/2, 2 4 जा 8, कितना आ गया, 2 to the power 4, यानी 2 into 2 into 2 into 2, multiply कर देंगे, 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, मेरा आंसर आ गया। यानी कि 256 का रूट कितना होगा, 16 होगा। कितना होगा, 16 होगा। ये आपका क्या हो गया, क्वेश्चन हो गया है ना, सॉल्यूशन हो गया। आप इतना करने नहीं जाएंगे, आपको बस क्या करना है, शॉर्टकट करना है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहे, स्क्वायर रूट निकालना है प्राइम फैक्टर से, 2 into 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 2, 8 2 है। आपको रूट में क्या करना है, पेयर बनाते जाना है। एक दो का पेयर मिल गया, इसका पेयर मिल गया, इसका पेयर मिल गया और इसका पेयर मिल गया। दो का पेयर है, एक बाहर निकल जाएगा, फिर दो का पेयर है, एक बाहर निकल गया, दो का पेयर रहेगा तो रूट में से एक बाहर निकल गया। कैसे निकलता है मैंने पहले ही बता चुका हूँ। यहाँ पर गुना किया तो कितना आ गया मेरा, 16 आ गया। तो आप ये तो मैंने बस समझाने के लिए बताया था कि कैसे होता है, आप लोग को ऐसे ही डायरेक्ट करना है। समझ में आ गया? आप लोग उसे उतार लीजिए। एक क्वेश्चन और मैं इससे देखता हूँ।
कभी कभी क्वेश्चन में ऐसा पूछ देता है कि बताइए कि वो कौन सा छोटा से छोटा नंबर है जो इसमें मल्टीप्लाई करें या डिवाइड करें जिससे कि ये क्या हो जाए, परफेक्ट स्क्वायर रूट बन जाए। परफेक्ट क्या बन जाए, स्क्वायर रूट बन जाए। तो इसके लिए हम क्या लेते हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन लेते हैं, 128 लेते हैं, है ना। अब इसको हमको चेक करना है कि अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो ठीक है, अगर परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं है तो वो कौन सा छोटा संख्या है जो इसमें मल्टीप्लाई किया जाए। जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन लिख देते हैं, है ना, what is the smallest number, है ना, when multiplied to 128 to get it perfect square, to get it perfect square। तो यहाँ पर सबसे पहला काम क्या है हमारा कि 128 का प्राइम फैक्टर निकालना। 2 6 जा 12, 2 4 जा 8, फिर 32 टाइम्स, फिर 16 टाइम्स, फिर 8 टाइम्स, फिर 4 टाइम्स, फिर क्या हो गया 2 टाइम्स हो गया। 128 का रूट कितना आ गया, 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2, 7 2 आ गया। अब आपको क्या करना है, इसका रूट निकालना है। यहाँ पर चढ़ा देंगे रूट, इसका पेयर बन गया, इसका पेयर बन गया, इसका पेयर बन गया, ये बेचारा अकेला लटक गया। क्वेश्चन में क्या करा है कि वो छोटी से छोटी संख्या कौन है जिसको इससे मल्टीप्लाई करने पर ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो किसका पेयर नहीं बना, 2 का पेयर नहीं बना, यानी अगर यहाँ पर एक और 2 और होता तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाता। तो यहाँ पर हम लिख देंगे देयरफॉर ना 2 is the smallest number when multiplied ना by multiply to 128 to get it perfect square root, है ना। तो ये आपका क्या हो गया ऐसे। अब ऐसे ही क्वेश्चन पूछ देगा कि इसमें वो कौन सा नंबर है, वो छोटा छोटा कौन सा नंबर है जो इसमें डिवाइड देने पर इसको परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। वही काम करेंगे, प्राइम फैक्टर निकालेंगे, जिसका पेयर नहीं बनेगा उसको हटाने के लिए उतना नंबर से डिवाइड दे देंगे और वही सबसे स्मॉलेस्ट नंबर होगा जिसको इतना में डिवाइड देने पर ये क्या हो जाए आपका, ये आपका परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो ये आपका जो हो गया निकालने का मेथड क्या हो गया आपका, है ना, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। आप भी अपने बुक से क्या कीजिए, अलग अलग क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, इसके रिगार्डिंगली जो भी क्वेश्चन है, है ना, वो आपको ट्राई कीजिए, क्योंकि इसके अगले टॉपिक में हम लोग डिवीजन मेथड निकालने के लिए सीखेंगे, जो कि इस क्लास 8 चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
hello students, अब हम लोग यहाँ पर अगला जो हमारा जो आता है मेथड वो है लॉन्ग डिवीजन मेथड। अब हम लोग लॉन्ग डिवीजन मेथड से स्क्वायर रूट निकालना सीखेंगे और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है, है ना। तो इसमें सबसे पहला काम, जैसे मैं क्वेश्चन लिया हूँ कि सीधे डायरेक्ट समझते हैं, कोई भी एक्सप्लेनेशन लेने का जरूरत नहीं है कि 65536 इस नंबर का है ना लॉन्ग डिवीजन मेथड, क्योंकि जब देखिए जब बहुत बड़ा बड़ा नंबर आ जाएगा तो उस समय आप रिपीटेड सब्ट्रैक्शन का भी यूज कर सकते हैं, आप प्राइम फैक्टराइजेशन का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उस कंडीशन में क्या होता है वो ज़्यादा पेचीदा हो जाता है, क्योंकि वो रिपीटेड सब्ट्रैक्शन बहुत लंबा हो जाएगा और प्राइम फैक्टर में हमको बहुत ज़्यादा डिवाइड देना पड़ेगा। इसी कारण उसको छोटा करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, लॉन्ग डिवीजन मेथड का यूज करते हैं। और लॉन्ग डिवीजन मेथड से क्या होता है, हम आसानी से क्या कर पाते हैं हम लोग, है ना, किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट निकाल पाते हैं। तो सबसे पहला काम हमारा है कि ये नंबर को ले लेना, नंबर को हम क्या कर लिए, ले लिए। उसके बाद इसको इसका पेयर बनाना है। क्या बनाना है, पेयर। सबसे पहला काम नंबर का क्या बनाना है, पेयर बनाना है। और वो भी पेयर किधर शुरू करना है, इधर से नहीं, इधर से शुरू करना है, लेफ्ट की ओर आना है, है ना, लेफ्ट की ओर आना है। तो इधर से हम जब पेयर बनाना शुरू करें, पेयर का मतलब जोड़ा, इसका बन गया पेयर, इसका बन गया पेयर और ये लटक गया, छोड़ दो। हमेशा सबसे पहला काम, अगर आप स्क्वायर रूट डिवीजन मेथड से निकाल रहे हैं तो सबसे पहला काम है आपको क्या बनाना है, पेयर बनाना है, और वो भी लेफ्ट से पेयर आपको बनाते हुए आते जाना है, है ना, पीछे से आपको आगे की ओर पेयर बनाते आते जाना है। उसके बाद एक क्या करना है, यहाँ से हम यहाँ पर घेर लिए। अब सबसे पहले हमेशा पेयर बन गया तो वो हमेशा नंबर अगर उतरेगा तो पेयर में ही उतरेगा, जिसका पेयर है वो पूरा साथ में उतरेगा। ये नहीं कि 55 का पेयर बन गया तो आप सिर्फ 5 को उतारिएगा, ऐसा कभी नहीं होगा, नहीं तो आपका स्क्वायर रूट कभी सही नहीं आएगा। उसके बाद फर्स्ट नंबर को हमको लगाना है, फर्स्ट नंबर को मुझे क्या करना है, यहाँ पर लगाना है। तो हम क्या करेंगे, देखिए आपको आप पहले वो डिवाइड जो आप बनाते थे बचपन में उसका यूज नहीं करना है। यहाँ पर अगर आप 1 से लगा रहे हैं तो 1 1 जा लगाएंगे, 1 2 जा कभी नहीं लगाएंगे, 1 3 जा कभी नहीं लगाएंगे। 2 से लगा रहे हैं तो 2 2 जा लगेगा, 2 4 जा नहीं लगेगा। 3 से लगा रहे हैं तो जितना लगा रहे हैं जो नंबर है उसी का मल्टीपल होना चाहिए, जो नंबर है उसी का मल्टीपल होना चाहिए, ये आपको याद रखना है। अगर 4 से लगा रहे हैं तो 4 4 जा लगाएंगे, 5 से लगा रहे हैं तो 5 5 जा लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिमाग लगाइए, मेरा नंबर कितना है, 6 है। तो सबसे पहले देखते हैं 1 1 जा, तो यहाँ पर देख रहे हैं 1 से अगर ट्राई करेंगे तो 1 1 जा मेरा 1 आएगा, 6 से छोटा है। एक बार चेक करते हैं, 2 2 जा, 2 2 जा कितना आएगा 4। अभी क्या है 6 से छोटा है। एक बार और चेक करते हैं, 3 3 जा कितना आ गया 9 आ गया। अब 9 तो क्या हो गया 6 से बड़ा हो गया ना, तो डिवाइड में हम बड़ा कभी नहीं लगाते हैं, तो हम क्या लगाएंगे 2 2 जा, क्या लगाएंगे 2 2 जा। तो यहाँ पर 2, यहाँ पर 2 है ना, 2 2 जा कितना हो गया 4 हो गया, 2 2 जा कितना हो गया 4। अगला काम बहुत इंपॉर्टेंट काम कि जिस नंबर से आप लगा रहे हैं उतना ही टाइम्स लगना चाहिए, उसके बाद इस नंबर में उतना ही नंबर को क्या कर देना है, ऐड कर देना है। अगर हम यहाँ से 1 लगाते हैं तो यहाँ भी 1 लिखते हैं, 1 1 जाए यहाँ पर 1 लिखते हैं और 1 को क्या करते हैं ऐड करते हैं। तो यहाँ पर 2 2 को ऐड कर दिए तो कितना हो गया 4 हो गया, हो गया ना। अब यहाँ पर क्या कर देंगे हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो 6 में से 4 गया तो कितना बचा 2 बचा। मैंने क्या बताया था कि जब भी नंबर जिसका पेयर बन चुका है वो हमेशा क्या होगा पेयर में ही उतरेगा। तो 55 को यहाँ पर उतार देंगे, हो गया। अब यहाँ पर आपको दिमाग लगाना है, फिर वही काम है, पहले से कितना मौजूद है 4 है। अब यहाँ से अगर आप 2 से लगाते हैं तो 2 ही बार में लगेगा, 42 2 जा 84, बहुत छोटा है, और बढ़ाइए। उसके बाद यहाँ से देखिए 4 4 4 है, पहले से 4 बार लगाते हैं, 4 यहाँ पर लगाएं तो 4 से ही मल्टीप्लाई करेंगे, 4 4 जा 16, 4 4 जा 16 क्या होगा 17, 176। अभी भी क्या है छोटा है, एक बार और चेक करते हैं 5 बार में, तो यहाँ 5 लिख दिए तो 5 से क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे, 5 5 जा 25, 5 4 जा 20 या 22, 2 2 5, 2 2 5। एक बार 5 से भी 6 से चेक कर लेते हैं क्या आता है 6 चेक करने पर, 36, 6 चौके 24, 3 27, ज्यादा आ गया ना, तो 6 से हम नहीं लेंगे, क्या लेंगे हम 5 से। तो यहाँ पर 5 लिखे, यहाँ भी 5 लिखेंगे और यहाँ 5 को क्या करेंगे ऐड करेंगे। याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना टाइम्स लगा रहे हैं उतना ही आपको ऐड करना है। तो 45 में 5 जोड़ेंगे तो कितना आ गया 50 आ गया। अब 5 5 5 जा 25, 5 4 जा 20 या 20 क्या हो गया 22 आ गया, 225 आ गया। लगा दिए। अब सब्ट्रैक्ट कर देंगे, 5 में से 5 गया 0, 5 में से 2 गया 3, और ये 2 क्या हो गया कट गया। अब यहाँ पर जो दो नंबर है उसको यहाँ पर क्या कर देंगे हम उतार देंगे। अब आ गया मेरा 6 आ गया लास्ट में, 306 36। अब यहाँ पर क्या बचा हुआ है 50 बचा हुआ है। अब आपको दिमाग लगाना है कि लास्ट में है 6 है, तो लास्ट में 6 है तो 6 कैसे आता है, ये मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ। अगर लास्ट में 6 है तो 6 कैसे आएगा, या तो 6 कैसे आएगा 4 4 या 6 आ सकता है, लास्ट में 6 कैसे आता है, तो 4 4 जा क्या आता है 16, लास्ट में 6 आ गया। नहीं तो एक और कंडीशन होता है 6 6 जा 36, लास्ट में क्या आएगा 6 आएगा। यानी अगर ये पूरा डिविजिबल होगा तो या तो 4 बार में कटेगा, नहीं तो 6 बार में कटेगा। तो पहले यही दोनों से हम क्या करते हैं, चेक करते हैं, जिसका आने का संभावना ज्यादा है उसी को पहले हम चेक करेंगे, तो उससे कैलकुलेशन आपका क्या होगा, बहुत कम होगा। तो यहाँ पर पहले 4 से चेक करते हैं, 4 4 जा 16, 1 4 5 4 जा 20, 20 46 नहीं आया, बहुत छोटा आया। तो एक बार और क्या करते हैं हम 6 से चेक करते हैं, तो 6 यहाँ लिखेंगे तो 6 से ही क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे। 6 6 जा 36 का 6 हाथ में बचा 3, 6 0 जा 0 और 0 में 3 जोड़ेंगे तो कितना होगा 3, और 6 5 जा कितना हो गया 30, मेरा क्या आ गया 3036 आ गया। मैंने बताया था ना, ट्रिक है ना ये बहुत इजी कैलकुलेशन करने का। तो ये 6 लिखे तो यहाँ भी क्या लिखेंगे 6 लिखेंगे और 6 को क्या करेंगे ऐड करेंगे। 6 6 12 का 0 हाथ में बचा 1 और ये क्या हो गया 512, और गुना किए तो मेरा आ गया 3036, पूरा पूरा क्या हो गया कट गया। और जब ये पूरा पूरा कट गया तो आपका स्क्वायर रूट निकल गया। तो कैसे लिखिएगा आप यहाँ पर अंडर रूट 65536 is equal to, यहाँ पर जो आएगा वही आपका क्या होगा स्क्वायर रूट होगा। अब आपको चेक करना है कि आप बनाए कि सही कि नहीं। अगर इसका डबल यहाँ पर आ रहा है तो आपका बनाया हुआ सही है। 256 2 जाओ 512 आपका बनाया हुआ सही है। अगर इसका डबल यहाँ पर नहीं आया तो आपका बनाया हुआ स्क्वायर रूट क्या है, गलत है। तो ये आपका क्या हो गया, स्क्वायर रूट हो गया लॉन्ग डिवीजन मेथड से ना। आप लोग जल्दी उसे उतारिए। एक क्वेश्चन और मैं यहाँ पर इससे डील करूंगा, एक क्वेश्चन और यहाँ पर हम लोग इससे डील करेंगे। अगला क्वेश्चन जो हमारा आता है 3249। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हम लोग इसको बनाते हैं 3249, 3249। ये इसका स्क्वायर रूट निकालना है। चलिए चेक करते हैं। वैसे ही जो प्रोसेस कर रहे हैं एक बार मैं फिर समझा रहा हूँ। 3249, सबसे पहला काम इसका पेड़ बनाना, पीछे से दो का पेड़ बन गया, फिर दो का पेड़ बन गया, हो गया बन गया। अब यहाँ पर क्या है 32 आ गया। अब देखेंगे 1 1 जा 1, 2 2 जा 4, 4 3 3 जा 9, 4 4 जा 16, 5 5 जा 25, 6 6 जा 36, 6 6 जा 36, ज्यादा आ गया ना 32 से।
क्योंकि पेयर में है तो ये पेयर में ही लगेगा। तो 6 6 जा 36, यहाँ पर देखिए 6 6 जा क्या आ गया 36, इससे ज्यादा है तो 6 6 जा नहीं लगाएंगे हम, इससे कम लगाएंगे, कितना लगेगा 5 5 जा कितना होता है 25। तो यहाँ पर 5 लगाए तो यहाँ भी 5 लिखेंगे और जितना बार में लगता है उतना क्या करेंगे, ऐड करेंगे। 5 5 क्या हो गया 10 हो गया और यहाँ पर लिख दिए 25। अब क्या कर देंगे हम, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। 12 में से 5 गया, कितना बचेगा 7 बचेगा और ये क्या हो गया कट गया। अब अगला पेयर क्या होगा, आपस में नीचे उतर जाएगा 749। अब फिर आपको ध्यान रखना है लास्ट में 9 है तो 9 कैसे आता है, या तो 3 3 जा 9 आता है, नहीं तो 7 7 जा 49, लास्ट में 9 आता है। तो लास्ट में 9 लाने का दो ही कंडीशन है, 3 या 7। तो एक बार आप चेक कर लीजिए 3 से, यहाँ 3 लिखोगे तो 3 से क्या करोगे मल्टीप्लाई करोगे, 3 3 जा 9 0 4, नहीं आया 9 नहीं आया। यहाँ पर आप देख रहे हैं 7 4 9 नहीं आया, हटाएंगे इसको, अब 7 से चेक करेंगे। 7 7 जा 49 का 9 हाथ में चा 4 4 7 आ गया 749। यानी यहाँ पर 7 लिखेंगे तो 7 यहाँ भी लिखेंगे और 7 को क्या करेंगे ऐड भी करेंगे। 7 7 कितना आ गया 14, हाथ में बचा 1 है ना, और ये कितना आ गया 1। तो 1 1 0 7 7 जा कितना आ गया 749। पूरा पूरा मेरा क्या हो गया कट गया, इसका डबल यहाँ पर आ रहा है, यानी मेरा बनाया हुआ सही है। तो क्या लिख देंगे under root 3249 is equal to क्या आ गया 57। ये आपका क्या निकल गया स्क्वायर रूट निकल गया लॉन्ग डिवीजन मेथड से। ये आपका क्या निकल गया square root long division method से। आप लोग इसे उतारिए और अपने बुक का ट्राई कीजिए। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है find the greatest number of 4 digit which is a perfect square. मुझे निकालना है कि वो 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर होगा। तो वही काम सबसे पहला काम है, हमको निकालना पड़ेगा कि 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, यानी 4 digit largest number. 4 digit largest number क्या होता है 9 9 9 9। 4 को क्या होगा 9 होगा। तो ये मुझे पता चल गया कि 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगा, 4 गो 9 होगा। अब मैं क्या करूंगा, इसका रूट निकालूंगा। 4 9 लिख दिया। रूट का सबसे पहला फॉर्मूला बनाना है पेयर, मैंने क्या कर दिया पेयर बना दिया। पेयर आप ऊपर लिखिए चाहे पेयर नीचे लिखिए, उससे कोई मैटर नहीं करता है। उसके बाद अब आ गया यहाँ पर 99। अब वही करेंगे, टेबल पढ़ेंगे, स्क्वायर पर टेबल पढ़ेंगे। 1 1 जा 1, 2 2 जा 4, 3 3 जा 9, 4 4 जा 16, 5 5 जा 25, 6 6 जा 36, 7 7 जा 49 है ना, 8 8 जा 64, 9 9 जा 81, 10 10 जा 100, 10 10 जा 100 ज्यादा हो गया ना, तो एक कम 9 बार में, तो 9 यहाँ पर लिखे, तो यहाँ भी 9 लिखेंगे और 9 को क्या करेंगे, ऐड भी करेंगे। तो 9 को यहाँ ऐड किए तो 18 हो गया और 9 9 जा 81, सब्ट्रैक्ट करेंगे, 9 में से 1 गया 8, 9 में से 8 गया 1, 1 8 आ गया। और इसको क्या कर देंगे हम यहाँ पर उतार देंगे। अब चेक करेंगे यहाँ पर कि कितना आएगा। लास्ट में 9 यहाँ पर देखो वो चेक करते हैं तो 1 8, यहाँ से हम क्या करते हैं सबसे पहले 8 9 बार में चेक करते हैं, 9 9 जा 81 का 1, देखिए लास्ट में 9 है तो नहीं निकलेगा स्क्वायर रूट। यहाँ पर 9 9 जा 81, हाथ में बचा 8, 9 8 जा 72 में 8 जोड़ेंगे तो 80, हाथ में बचा 8, 9 8 कितना हो गया 17, यानी क्या होगा ये लगेगा ना 9 बार में। चलिए यहाँ 9 लिख दिए क्योंकि छोटा है तो लग जाएगा, और यहाँ भी 9 लिखेंगे और यहाँ 9 क्या करेंगे ऐड करेंगे। तो जब 9 9 ऐड किए तो 18 हो गया, हाथ में बचा 1, यहाँ 9 हो गया, 1 हो गया। अब यहाँ पर देखो 189 9 से कितना हो गया 1701, 1701 लगा दिए यहाँ पर, सब्ट्रैक्ट कर देंगे यहाँ से, 8 9 में से 1 गया 8 बच गया, यहाँ पर 9 में 0 गया 9 बच गया, 8 में से 7 गया 1 बच गया, और ये कटम पुटिंग। अब देखिए रिमाइंडर इतना बच रहा है, अगर ये नंबर ना होता तो ये क्या होता, परफेक्ट स्क्वायर हो जाता। तो वही करेंगे, बस यहाँ पर लिख देंगे देयरफॉर, है ना, सबसे हमको क्या निकालना है, 4 अंकों का सबसे बड़ी संख्या जो कि परफेक्ट स्क्वायर होगा। तो देयरफॉर यहाँ पर सीधे लिख देंगे, ये जो रिमाइंडर बचेगा ना, जब भी ग्रेटेस्ट आएगा तो रिमाइंडर जो बचेगा उसको यहाँ से घटा देंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे 4 digit greatest number, 4 digit greatest number which is perfect square, which is perfect square। क्या होगा, रिमाइंडर कितना बच रहा है 198 ना, तो पहले घटा दो 9999 में क्या करेंगे 198 को हम घटा देंगे। 9 में से 8 गया 1 बचा, 9 में से 9 गया 0 बचा, 9 में से 1 गया 8 बचा, और यहाँ पर 9 बचा। यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। यानी ये 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या होगी जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर होगी। आप इसे चेक भी कर सकते हैं। चलिए इसको हम लोग चेक करते हैं कि क्या ये परफेक्ट स्क्वायर होगा कि नहीं होगा। <clears throat> 9081, सबसे पहला काम बैठाना है पेयर। 98 आ गया, कितना बार में, 9 बार में, 9 यहाँ तो 9 यहाँ, 9 ऐड भी करेंगे, ये हो गया 18, 81 हो गया, 8 में से 1 गया 7, 9 में से 8 गया 1, 0 1। आपको पता है जस्ट लगाए थे 9 टाइम्स में, तो 9 टाइम्स में लगाएंगे तो यहाँ आ गया 198 और ये पूरा पूरा क्या हो गया, कट गया, और इसका ये डबल आ गया। तो देयरफॉर 9801 इक्वल टू क्या आ गया, 99। यानी चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या 9081 है जो कि परफेक्ट स्क्वायर होगा। यानी मेरा ये बनाया हुआ क्या है, सही है। यहाँ पर हम क्या कर दिए, इसको चेक भी कर दिए, क्या कर दिए, चेक भी कर दिए। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा या आपसे कभी क्वेश्चन पूछता है कि वो कौन सी है ना बड़ी संख्या है जो वो कौन सी बड़ी संख्या है जो इसमें घटाने पर इसको क्या आ जाए, परफेक्ट स्क्वायर हो जाए। इस टाइप का मेरा क्वेश्चन आता है कि वो कौन सी सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है जो गिवन नंबर में से घटाने पर उसको परफेक्ट स्क्वायर कर दे। तो घटाने वाला जब भी बात आएगा तो आप क्या करोगे, तो रिमाइंडर जो आएगा बस उसको क्या कर देंगे, डिविडेंड में से घटा देंगे, वही मेरा आंसर आ जाएगा। और बगल में आप उसको क्या कर देंगे, चेक भी कर देंगे, है ना। तो आप लोग इसको उतार लीजिए और अपने बुक का ट्राई कीजिए। हेलो स्टूडेंट्स, हमारा जो अगला क्वेश्चन आता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि लॉन्ग डिवीजन स्क्वायर मेथड में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है और ज्यादातर बच्चे इसी क्वेश्चन में फंसते हैं कि वो कौन सा छोटी से छोटी संख्या है जिसे जोड़ने पर, घटाने वाला बड़ा इजी है, तुरंत रिमाइंडर घटा दीजिए आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन जोड़ने वाला इतना इजी नहीं है। इस क्वेश्चन में करा है क्वेश्चन ध्यान समझिएगा, find the smallest number which must be added to इतना to get it perfect square. यानी वो छोटी सी छोटी संख्या कौन सी है जिसे इतना में जोड़ने पर इसे क्या कर दिया जाए, परफेक्ट स्क्वायर कर दिया जाए। देखिए काम वही करेंगे, बस थोड़ा सा इसमें डिफरेंस क्या आएगा वो देखिए। यहाँ पर सबसे पहला यहाँ हम क्या करेंगे, इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे। 4931 स्क्वायर रूट निकालने का सबसे पहला कंडीशन है, बनाना है पेयर, बन गया पेयर। 49 है, क्या बार कटेगा, 7 7 जाए, यहाँ भी 7 यहाँ भी 7, और 7 क्या करेंगे, ऐड भी करेंगे। 7 को 7 जोड़े कितना आ गया 14, ये आ गया 49, घटा दिए तो क्या हो गया, कट गया। अब देखिए आ गया यहाँ पर 14, यहाँ आ गया 31। यहाँ पर हम 0 से भी लगाएंगे तो फिर भी वो कटने वाला नहीं है। तो अब क्या किया जाए, तो अब यहाँ से देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे एक बार हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर तो कंफर्म है कि दो अंक उतारे अब 0 लगा नहीं, तो अब क्या करें, जब यहाँ पर दो अंक लगा भी दिए फिर भी क्या आ रहा है, 0 मेरा नहीं लग रहा है। जैसे एक बार 0 से चेक कर लेते हैं, 0 लगा दिए, यहाँ 0 हो गया, 0 ऐड भी किए, यहाँ 140 हो गया, 0 31 आ गया, सेम आ गया, कोई फर्क पड़ा नहीं पड़ा। अब क्या करें, ये तो स्क्वायर नंबर निकला नहीं। आप तो कहिए सर आप पिछले क्वेश्चन में बताए थे जितना रिमाइंडर बच रहा है उसको घटा दीजिए, उसका आपका आंसर आएगा। आप जरा करके देखिए, रिमाइंडर जो बचा उसको घटा दिए, घटाने के लिए तो हमको कहा नहीं रहा है, हमको कह रहा है कि वो छोटी से छोटी संख्या ना कौन सी होगी जिसमें जोड़ देंगे। तो आप ऐसा कभी मत कीजिएगा कि जो रिमाइंडर बचा उसे जोड़ देना है।
क्योंकि आप घर पर अपना कर सकते हैं, जो रिमाइंडर बचा उसे जोड़िए आप, कंफर्म है कि आपका आंसर आने वाला नहीं है। तो इसको कैसे बनाएंगे देखिए, यहाँ पर देख रहे हैं कि मेरा 70, यहाँ पर कितना आया है 70 आया। तो डेफिनेटली कि 70 का जब हम स्क्वायर निकाल रहे हैं, क्लियरली 70 का स्क्वायर जो हम निकाले हैं तो रिमाइंडर क्या हो रहा है 31 बच रहा है, यानी डेफिनेटली कि 70 का स्क्वायर से बड़ा क्या होगा 4931। 70 का स्क्वायर से बड़ा कौन है 4931 होगा ना, कंफर्म है क्योंकि रिमाइंडर बच रहा है। अब ये किससे छोटा होगा तो इसके एक ज्यादा स्क्वायर से, यानी ये 4931 छोटा किससे होगा, 70 के बाद क्या आता है 71 का क्या होगा स्क्वायर से, 71 का स्क्वायर से। बस यही आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर जो आएगा उसका स्क्वायर इस वाले नंबर से छोटा होगा, डेफिनेटली छोटा होगा। आप टेस्ट भी कर सकते हैं, 70 का स्क्वायर 4900 आएगा, छोटा है, है ना। और इसका स्क्वायर क्या आएगा आप चेक कर लीजिए, यहाँ पर 71 71 1 7 7 49 1 7 7 14 कितना आ गया 5041। यानी डेफिनेटली यहां से है कि 70 का स्क्वायर जो है वो 4931 से बड़ा छोटा है, और किससे छोटा है 71 के स्क्वायर से क्या है छोटा है, है ना। अब बस बनिए, अब आपको करना क्या है, बस लिख देना है smallest number, therefore smallest number, therefore smallest number लिखकर सीधे क्या कर देना है, ये जो जिसे जो सबसे बड़ा है ना उसको यहाँ पर लिखना है 5041, और उसमें से जिसका आप स्क्वायर रूट निकाल रहे थे या जिसमें सबसे छोटी संख्या जोड़ना था उसको क्या कर देना है, घटा देना है 4931। चलिए जी, 1 में से 1 गया 0, 4 में से 3 गया 1, 0 में से 9 गया, हासिल लेंगे 10 में से 9 गया 1, और 5 में से 4 गया खत्म। तो कितना आ गया 110। कितना आ गया 110। यानी वो छोटी से छोटी संख्या 110 है। जब इसको हम इसमें जोड़ेंगे तो वो परफेक्ट स्क्वायर निकल जाएगा। वो क्या होगा, परफेक्ट स्क्वायर निकल जाएगा। आप इसको चेक भी कर सकते हैं ना। चलिए इसको जोड़ देते हैं हम लोग। देयरफॉर नंबर is, तो मेरा नंबर क्या था 4931। सबसे छोटी संख्या क्या निकला है 110 ना, 110 जोड़ेंगे तो 0 एक में से यहाँ पर देखिए जोड़ देते हैं, यहाँ पर 4931 में जोड़ेंगे 1 1 10 1 4 10 5 कितना आ गया 5041। क्या होगा, किसका होता है रूट 71 का रूट है, किसका होता है स्क्वायर 71 का स्क्वायर होता है। मेरा आंसर आ गया, यानी 110 वो सबसे छोटी संख्या है कि जब इसको हम इसमें जोड़ेंगे तो ये परफेक्ट स्क्वायर निकल जाएगा। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अधिकतर बच्चा इसमें फंसता है।
जब भी आपको कहेगा कि वो छोटी से छोटी संख्या क्या है जिसे जोड़ने पर, है ना, ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, तो सबसे पहला काम है आप उसका स्क्वायर रूट निकाल लें, जीरो इंक्लूड कर लें, यही कटा, रिमाइंडर बच गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है आपको बताना है कि यहाँ इससे डेफिनेटली यहाँ से साफ पता चला है कि इसका स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं, इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या फिर भी मेरा कितना बच रहा है, 31 बच रहा है, यानी 70 के स्क्वायर से बड़ा क्या होगा, 49 31, और 49 31 किससे छोटा होगा, तो 70 के एक ज्यादा से, यानी 71 के स्क्वायर से क्या होगा, छोटा होगा। डेफिनेटली है कि 71 का स्क्वायर कितना हो गया, 5041। तो अब क्या करेंगे, हमें स्मॉलेस्ट नंबर निकालने के लिए जो जिसका स्क्वायर आप लिए ना हो, सब जो सबसे बड़ा है उसमें से आप इस नंबर को क्या कर दोगे, घटा दोगे। जब उसमें से आप इस नंबर को घटा दोगे तो आपका स्मॉलेस्ट नंबर निकल जाएगा, और उस नंबर को जो आप इसमें जोड़ दोगे तो वो परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा। तो ये आपका क्या है, सबसे important, most important square root का क्वेश्चन है। इसी कारण इसका आप प्रैक्टिस बहुत जितना हो सके उतना ज्यादा से ज्यादा कीजिए। Thank you. Hello students, अब हम लोग स्क्वायर रूट देखेंगे निकालना डेसिमल नंबर का है। किसी डेसिमल नंबर का कैसे स्क्वायर रूट निकलता है। तो डेसिमल नंबर का स्क्वायर रूट निकालने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ और आप इसे गौर से सुनिएगा। देखिए डेसिमल यहाँ पर देखिए एक नंबर 24.01 इसका मुझे स्क्वायर रूट निकालना है। तो ये दो पार्ट में है। ये देखिए ये वाला पार्ट जो पॉइंट के पहले वाला पार्ट है उसको बोलते हैं इंटीग्रल पार्ट, पॉइंट वाला डेसिमल, और डेसिमल के बाद वाला पार्ट जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेसिमल पार्ट। आपको बात यहाँ मैं यहाँ पर बनाऊंगा। सबसे पहला नॉलेज ज्ञान करना है कि डेसिमल नंबर में कैसे पेयर में कन्वर्ट करेंगे। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन लिए 2.946, आप क्या कीजिएगा तुरंत इधर से कीजिएगा 2 2 पेयर में कन्वर्ट कर दिए, लेकिन ये आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। ऐसे पेयर में कन्वर्ट नहीं होता है। तो कैसे होता है यहाँ पर देखिए, जब भी आपको डेसिमल नंबर को पेयर में कन्वर्ट करना है तो आपको एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो डेसिमल पार्ट है वो हमेशा इवन नंबर ऑफ पार्ट होना चाहिए। इवन नंबर ऑफ पार्ट करने का मतलब उसमें जितना डिजिट है वो इवन होना चाहिए, है ना, एक नहीं, तीन नहीं, पांच नहीं, ये सब नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए 2.946 मेरा क्वेश्चन था, तो ये डेसिमल पार्ट क्या है, इवन ऑड पार्ट ना है क्योंकि इसमें तीन डिजिट है, तो ये क्या हो गया, ऑड पार्ट हो गया। तो ये ऑड पार्ट है, क्या है, ऑड पार्ट। तो सबसे पहला इस ऑड पार्ट को हमको क्या में चेंज करना पड़ेगा, इवन पार्ट में चेंज करना पड़ेगा। सबसे पहले हम इस ऑड पार्ट को किस में चेंज करेंगे, इवन पार्ट में चेंज करेंगे। और इस इवन पार्ट में कैसे चेंज करेंगे, आप लोगों को पता है किसी भी नंबर को, है ना, किसी भी नंबर भी नंबर अगर डेसिमल में है तो डेसिमल के बाद हम जीरो ऐड कर सकते हैं लास्ट में। तो यहाँ पर इसको हम इवन पार्ट में करने के लिए क्या करेंगे, लास्ट में जीरो ऐड कर देंगे, इससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। अब देखिए तो पॉइंट के बाद 1 2 3 4 इवन पार्ट हो गया। अब आराम से आप लगा दीजिए पेयर 2 2, ये सिंगल बच जाएगा। ऐसे ही क्या होता है, डेसिमल पार्ट का हम लोग क्या करते हैं, पेयर बनाते हैं। चलिए हो गया ये। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, find the square root of 24.01। 24.01 का स्क्वायर रूट निकालना है। 24.01 डेसिमल पार्ट पहले से ही इवन पार्ट में है तो इसमें हमको जीरो इंक्लूड नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पर आज सबसे पहले यहाँ पर बना दिए पेयर, ये मेरा बन गया पेयर। 24 है, 24 कैसे आएगा, 4 4 या 16, 5 5 25, 5 5 25 इससे बड़ा हो गया तो कितना लगाएंगे, 4 4 जा, यहाँ 4 तो यहाँ भी क्या होगा 4 होगा, और 4 क्या करेंगे हम ऐड भी करेंगे, तो 4 को 4 ऐड किए तो कितना हो गया 8 हो गया। 4 4 जा 16, सब्ट्रैक्ट किए तो कितना आ गया 8। अब ये पॉइंट है और उसके बाद डेसिमल पार्ट होतेगा, तो पॉइंट को आपको क्या करना है, यहाँ पर नहीं उतारना है, पॉइंट को आपको सीधे यहाँ पर उतार देना है और यहाँ पर उतार देना है, और उसके बाद डेसिमल पार्ट को आप नीचे उतार लीजिए, पेयर में उतर गया। अब चेक करते हैं लास्ट में 1 है तो 1 कैसे आता है, या तो 1 बार में आएगा 1 1 जा 1, नहीं तो 9 9 जा 81 है ना। तो दोनों चेक कर लेते हैं, 81 1 जा क्या होगा 81, बहुत छोटा है। अब 9 बार में चेक करते हैं तो 9 बार में चेक करेंगे, 9 9 जा 81 का 1, हाथ में बचा 8, 9 8 जा 72, 8 क्या होगा 80, 8 0 1 आ गया ना। यानी यहाँ भी 9 होगा, यहाँ भी 9 होगा और यहाँ भी क्या होगा 9 होगा, है ना। तो 9 9 को ऐड किए तो 18 हो गया और ये क्या हो गया 9 हो गया। 9.8 4.9, 4.9 का दुगना क्या हो गया 9.8, लगाए तो 801 आ गया, काटे तो क्या हो गया पूरा पूरा कट गया, यानी अंडर रूट 24.01 का रूट कितना आ गया 4.9 मेरा आंसर आ गया। यही आप लोग को हमेशा इस बात का ध्यान रखना है, जब कभी भी आप लोग बनाइएगा तो सबसे पहले डेसिमल पार्ट को इवन पार्ट में कन्वर्ट करना, उसके बाद ही इसका स्क्वायर रूट निकालना है। अगर आप इसको इवन पार्ट में कन्वर्ट नहीं कीजिएगा तो आपका स्क्वायर रूट कभी भी सही नहीं आएगा। आप लोग वीडियो पॉज कीजिए, उतारिए, इसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आप लोग बनाइए। हेलो स्टूडेंट्स, अब हम अगला टॉपिक में बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग को पढ़ना है finding square root, finding square root of non perfect square. मतलब वैसा नंबर का हम मुझे स्क्वायर रूट निकालना है जो कि परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। मतलब ऐसा जैसे यहाँ पर देख लीजिए 7 9 ना सॉरी 7 11 13, ये सब क्या है, ऐसा नंबर है जिसका परफेक्ट स्क्वायर नहीं निकलता है, है ना। तो उसका परफेक्ट स्क्वायर रूट कैसे निकालें, नॉन परफेक्ट स्क्वायर का परफेक्ट स्क्वायर रूट कैसे निकालें, देखिए कैसे निकलता है। मैंने क्वेश्चन लिया है find the square root of 3। 3 एक नॉन परफेक्ट स्क्वायर है, up to correct up to 3 decimal places. याद रखना है आपको कि ये दिया हुआ कि नहीं है। अगर ये नहीं दिया हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हमको 3 डेसिमल प्लेसेस तक, कितना, 3 डेसिमल प्लेसेस तक है ना, हमको स्क्वायर रूट निकालना है, किसका, 3 का। चलिए सबसे पहला काम है इस 3 को क्या कर देंगे, उतार देंगे। अब देखिए 3 तो लगेगा नहीं क्योंकि नॉन परफेक्ट स्क्वायर है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करा है, up to correct 3 decimal places, 3 decimal place तक। तो पहले डेसिमल दे देंगे, यहाँ पर 3 डेसिमल प्लेसेस है तो जितना रहेगा उसका दुगना कर देंगे। तो 3 है तो कितना कर देंगे, 3 2 जा 6, और 6 को क्या कर देंगे, 0 हम क्या कर देंगे, उतार देंगे, है ना। अगर यहाँ पर 2 रहता तो 2 2 जा 4, 4 को क्या करते हैं हम 0 उतार देते हैं, है ना। यहाँ पर 3 था तो कितना उतार दिए हम, 6 0 उतार दिए। अब क्या करेंगे, इसका बनाएंगे पेयर। क्या बनाएंगे इसका, पेयर। अब देखेंगे, सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर डेसिमल पार्ट क्या इवन पार्ट है, 2 2 4 6, सही है, इवन पार्ट है। अब क्या करेंगे, इसका हम पेयर बनाएंगे, 2 का पेयर, 2 का पेयर, 2 का पेयर, और ये बच गया। अगला स्टेप में हम लोग क्या करना है, 3 है, 2 2 जा 4, ज्यादा आ गया ना, तो क्या लगाएंगे 1 बार में। तो यहाँ पर क्या हो गया, 1 1, और ये भी क्या हो गया, 1 हो गया। 1 1 जा क्या हो गया, 1। 1 को 1 से ऐड किए कितना आ गया, 2 आ गया। 1 1 जा 1, घटाए तो 2 बच गया। डेसिमल है, यहाँ पर चला गया, यहाँ पर आ गया। अब देखो हुआ, पेयर हमेशा निकलेगा क्या, पेयर में उतरेगा, तो इसको यहाँ पर उतार दिए, उतार दिए पेयर में। अब चेक करो, यहाँ पर 9 है तो 200 है, तो सीधे क्या करते हैं, 9 से चेक करते हैं। 9 9 जाए 81 का 1 हाथ में जाए 8, 9 2 जाए 18, 18 2 61, ज्यादा आ गया ना। 7 बार में चेक करते हैं, 7 7 जा 49, 4 7 2 जा 14 और 4 कितना हो गया, 189। चलिए 7 बार में कटेगा, यानी यहाँ पर 7, यहाँ जब 7 लिखे तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, 7 लिखेंगे, और 7 क्या करेंगे, ऐड भी करेंगे, है ना। तो यहाँ पर कितना आ गया, 189। 0 में से 9 गया, 10 में से 9 गया 1, 9 में से 8 गया 1, और ये क्या हो गया, कट गया। इसको ऐड करेंगे 7 7 4 14, और ये क्या हो गया, 3, 3.4 आ गया। अब देखिए फिर 2 0 उतारेंगे यहाँ पर पेयर में, 2 0 उतर गया। अब यहाँ पर देखिए 3.4 है, यहाँ 1100 है, चेक करते हैं, आपको चेक करना है 4 से चेक करते हैं, 4 से चेक करें तो 4 से गुना भी करेंगे। 4 4 या 16, 4 4 या 16 1 17, 4 3 या 12 क्या होगा 13। कितना आ गया 1376, यानी कि बहुत ज्यादा बड़ा है तो उससे कम में आते हैं। 3.3 बार में 3 3 या 9, 4 3 या 12, 3 3 या 9 क्या होगा 10, 10 29, सही है। चलिए लगेगा 3 बार में यहाँ 3 तो यहाँ भी क्या होगा 3, और 3 क्या करेंगे ऐड करेंगे। 3 3 क्या हो गया 6 हो गया, ये 4 हो गया और पॉइंट क्या हो गया 3 हो गया। यहाँ पर कितना आ गया मेरा 10 29, 10 में से 9 गया 1, 9 में से 2 गया 7, 9 में से 2 गया 7, और ये पूरा पूरा क्या हो गया कट गया। फिर से दो लास्ट 2 जीरो बच गया उसको उतार देंगे। ये मेरा हो गया। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ 3 4 6 है, 3 4 6 है। जब यहाँ पर टेस्ट कीजिएगा तो नेग्लिजिबल मान लीजिएगा पॉइंट को। अब यहाँ पर 3 से चेक करते हैं, 3 यहाँ लिखे तो 3 से क्या करेंगे गुना भी करेंगे। 3 3 जा 9, 6 3 जा 18, 4 3 जा 12 1 13, 3 3 जा 9 1 10, इतना आ गया। इससे बड़ा ना है जी 10 389, तो हम क्या करेंगे उससे कम लेंगे, 3 4 6 2 जा लेंगे, 2 2 जा 4, 6 2 जा 12, 4 2 जा 8 1 9, 3 2 जा 6, कम आ गया। चलिए मेरा सही है। तो यहाँ पर क्या लेनी है 2, तो 2 यहाँ भी लिखेंगे और 2 क्या करेंगे हम ऐड भी करेंगे। तो यहाँ पर जिस हिसाब से हम लोग 2 से मल्टीप्लाई किए तो कितना आ गया 6 9 2 4, 2 2 4 6 4.3। अब जरा देखिए 10 में से 4 गया 6, 9 में से 2 गया 7, और यहाँ पर क्या हो गया सब क्या हो गया आपका खत्म हो गया। अब जरा देखिए क्वेश्चन में क्या करा था, find the square root of 3 up to correct 3 decimal places. क्या देखिए तो डेसिमल के 3 प्लेस तक मेरा आ गया। चलो चेक करते हैं, 1 2 3 आ गया। तो अब सीधे लिख देंगे कि अंडर रूट 3 is equal to क्या होगा 1.732 अप्रॉक्स, है ना। ये क्या निकल गया मेरा अप्रॉक्स वैल्यू निकल गया। क्या निकल गया मेरा अप्रॉक्स वैल्यू निकल गया। तो ये आपका क्या था नॉन परफेक्ट स्क्वायर का क्या था, है ना, स्क्वायर रूट निकालना था कि कैसे स्क्वायर रूट निकालते हैं। सबसे पहला जितना करेक्ट डेसिमल प्लेसेस देगा पॉइंट के बाद उससे दुगना आपको जीरो लेना है, पेयर बैठाना है। उसके बाद आपको है ना 3, जब तक पूरा जीरो ना खत्म हो जाए जब तक आपको कैलकुलेशन करते रहना है, जब तक आपको स्क्वायर रूट निकालते रहना है। लास्ट में जब पूरा जीरो खत्म हो जाएगा आपका खुद आंसर आ जाएगा। तो आप लोग क्या कीजिए ना, यहाँ पर निकालिए find the square root of 2 up to 3 decimal places, up to 3 decimal places. आप लोग 2 का निकालिए है ना 3 डेसिमल प्लेसेस तक। पहले इसे नोट डाउन कर लीजिए, ध्यान समझ लीजिए, उसके बाद आप लोग है ना 2 का निकालिए अप टू 3 डेसिमल प्लेसेस तक।
hello students, अब हम लोग अपने स्क्वायर रूट के लास्ट टॉपिक में हैं और इस टॉपिक में हम लोग कुछ एक ऐसा स्क्वायर रूट निकालने के लिए सीखेंगे। बेसिकली हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी नॉन परफेक्ट स्क्वायर या इरेशनल नंबर का हम लोग क्या स्क्वायर रूट गेस कर सकते हैं कि किसी भी ऐसा नॉन परफेक्ट स्क्वायर है, non perfect square root number है, उसका हम गेस कैसे कर सकते हैं वो देखिए। देखो, if you have memorize the square table up to 25, देखिए आप लोग को हम याद क्या करना है, 25 से लेके 50 के बीच, मतलब 25 से लेके 50 के बीच किसका किसका परफेक्ट स्क्वायर निकलेगा। देखो 25 से लेके 50 के बीच किसका किसका निकलता है ना, 6 का क्या होता है 36 होता है, 7 का क्या होता है 49 होता है। तो 25 से लेके 50 के बीच 36 और 49 का क्या होता है परफेक्ट स्क्वायर निकलता है। देखिए इसका फॉर्मूला क्या है, तो सबसे पहले देखिए इरेशनल स्क्वायर रूट या इम्परफेक्ट स्क्वायर रूट कैसे निकलता है। तो सबसे पहले जो गिवन नंबर दिया हुआ है उसके नजदीक वाला परफेक्ट स्क्वायर रूट आपको लिखना है, उसके नजदीक वाला परफेक्ट स्क्वायर रूट निकालना है। उसके बाद उसमें प्लस माइनस क्या करना है, डेविएशन को ऐड कर देना है और उस डेविएशन को डिवाइड कर देना है उसी नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर रूट के दोगुने से। देखिए मैं इसको बनाऊंगा तब आपके दिमाग में ये क्लियर से बैठेगा। सबसे पहला काम हमको निकालना है नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर रूट। देखिए वो यहाँ पर समझिएगा, 37 है नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर रूट। देखो 37 से सबसे बगल वाला स्क्वायर रूट कौन होगा, 49 की 40 36 है। डेफिनेटली है कि 37 से सबसे नजदीक क्या है, 36 है, है ना, और 49 भी है, लेकिन सबसे ज्यादा नजदीक क्या है, 36 है। तो यहाँ से नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर रूट है ना 37 का कितना हो गया, 36 हो गया। क्या हो गया, 36 हो गया। अब क्या करेंगे हम, डेविएशन निकालेंगे। डेविएशन मतलब ये जो नियरेस्ट है वो इससे कितना छोटा है, ये जो नियरेस्ट है वो इससे कितना छोटा है, है ना, वो जो नियरेस्ट है ये इससे कितना छोटा है। तो इसका निकाल लो डेविएशन, 37 है माइनस 36, कितना आ गया डेविएशन मेरा, 1 आ गया, है ना। अब देखो इसका परफेक्ट स्क्वायर रूट कितना आता है, 6 होता है। इसका परफेक्ट स्क्वायर कितना होता है, 6 होता है। चलिए फॉर्मूला पुट कर लेते हैं। देयरफॉर अंडर रूट किसका निकालना है, 37 का। लिख दिए यहाँ पर नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर रूट 36 number का होता है, कितना होता है, 6 होता है। तो यहाँ पर हम क्या ले लिए, 6 ले लिए, प्लस माइनस दे दिए, है ना। ये मेरा क्या हो गया, प्लस हो गया। उसके बाद यहाँ पर डेविएशन मैंने कितना निकाला है, 1 निकाला है, यहाँ पर हम लिख दिए 1। उसके बाद 2 into nearest perfect square root, 2 into nearest परफेक्ट स्क्वायर रूट, तो 2 इंटू अब परफेक्ट स्क्वायर रूट मेरा कितना है 6 है, तो यहाँ से मेरा क्या आ गया 6 प्लस 1 बाई 12। अब 12 को 1 से डिवाइड दीजिए, 0 देके पॉइंट देंगे 0 उतरेगा, अभी नहीं कटेगा, फिर 0 देंगे तो यहाँ पर हमको फिर से 0 देना पड़ेगा। अब 12 8 12 कितना होता है, 12 8 जा 96, कट गया 4 टाइम्स 0 उतर गया। 12 2 जा 24, 12 3 जा 36, 12 3 जा 36, 4 उतर गया। फिर से क्या हो रहा है 4 आ गया, रिपीट कर रहा है तो सीधे यहाँ पर लिख देंगे इतना हम, क्योंकि अप्रॉक्स वैल्यू है, यहाँ पर लिख देंगे अप्रॉक्स। तो यहाँ पर क्या हो गया 6 प्लस, जब 1 को 12 से डिवाइड दिया तो कितना आ गया 0.083, यानी आपका 37 का गेस स्क्वायर रूट कितना आ गया 6.083 अप्रॉक्स। ये क्या वैल्यू निकलता है, अप्रॉक्स निकलता है। तो ये क्या हो गया है ना, किसी भी नजदीक वाले है ना स्क्वायर रूट को गेस करना। तो सबसे पहला काम है कि जो गिवन नंबर है उसके अगल बगल में सबसे नजदीक वाला स्क्वायर नंबर कौन सा होगा। तो 37 के सबसे नजदीक वाला स्क्वायर नंबर 36 है और इसका स्क्वायर रूट कितना होता है 6 होता है। तो वही यहाँ पे लिख दिए नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर रूट कितना हो गया 6 हो गया, 37 के सबसे नजदीक। 49 भी है लेकिन 49 क्या है, दूर है इससे। उसके बाद डेविएशन निकालेंगे तो ये इससे कितना छोटा है, ये नंबर जो है इससे इसके पोजीशन में कितना नीचे आता है, तो कितना आता है 1 नीचे आता है। 37 माइनस 36 कितना आता है 1 नीचे आता है। उसके बाद क्या कर दिए, फॉर्मूला पुट किए, मेरा आंसर आ गया, अप्रॉक्स मेरा वैल्यू निकल गया। तो ये आपका हो गया कि किसी भी स्क्वायर रूट को गेस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में आप इसका यूज कर सकते हैं। Thank you. आपका स्क्वायर रूट अब खत्म हो गया है। और आप लोग का काम क्या है, अपने बुक से ना इसका हर एक टॉपिक का जो भी मैंने टॉपिक जिसमें पढ़ाया है उस समय उसको पढ़िए, उसको पॉज कीजिए और उससे रिलेटेड जितना भी क्वेश्चन है उसको बनाइए। अगर जो क्वेश्चन नहीं बनता है तो मुझे मेरे व्हाट्सएप पर वो क्वेश्चन सेंड कीजिए।